वातालाब टीवी पर एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज बात करेंगे बॉलिवूड में उठे बड़े सवाल की एक्टर रणवीर सिंग के फोटो शूट से हर तरफ बवाल मचा हुआ है ऐसे में सवाल ये है कि आखिर एक्टर ने ऐसा क्यों किया बेधड़क बेपाक रणवीर सिंग आज कल बड़े सुर्खियों में है रणवीर के लिए वैसे तो सुर्ख्या बटोरना आम बात है कभी किसी बोल स्टेट्मेंट को लेकर तो कभी अपने मजाकिया अंदाज में बड़बोले हो जाना उनकी पुरा निकला रही है लेकिन अब जो हुआ है उस वज़े से रणवीर हर किसी के निशाने पर आ गए है अक्टर के निउट फोटो शूट के बारे में तो आपको पता ही होगा अब रणवीर के फोटो शूट से एक दिल्चस बात सामने आई है आखिरकार इसके पीछे का माजरा क्या है रणवीर ने इसे यूँ ही कर लिया थे या फिर इसकी कोई खास वज़े है आईए इसकी परताल करते हैं सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि ये सब कैसे शुरू हुआ दरसल बॉलिवोड एक्टर रणवीर सिंग ने एक मैगजीन के लिए निउट फोटो शूट करवाया था जिसे लेकर हर तरफ बवाल मचा हुआ है रणवीर सिंग इन फोटोज में लगभग पूरी तरह नेकेट नजर आ रहे हैं कुछ लोग रणवीर को ऐसा करने के लिए उनकी तारीफ कर रहे हैं तो वहें कुछ लोग सरासर उनके खिलाफ खड़े हैं हाला कि रणवीर ने अब तक इस बात पर चुपपी सा दिये नियूर फोटो शूट पर एक्टर के खिलाफ अलग-अलग जगाओं पर शिकायत दर्ज होना भी शुरू हो गई है पहले मुंबई, फिरिंदौर और अब बिहार के मुझफफर फुर में रणवीर के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई है लोगों का मानना है कि एक्टर की वज़े से मैं आहत हुई है इससे देश में अस्षान्ती फैल रही है और उनके खिलाफ रणवीर को देश में रहने की जाज़त नहीं होनी चाहिए अब आपको बताते हैं कि रणवीर सिंग कोई भी काम ऐसे ही नहीं करते हैं ये तो सबी जानते हैं अब तक उन्होंने जो भी कारणामे की हैं उसके पीछे हमेशा से कि कोई न कोई बड़ा कारण रहा है वैसे अगर इसे हम एक तरह का पब्लिसिटी स्टंट कहें तो कैसा रहेगा जी हाँ अगर आप इसमें थोड़ा सा ध्यान से दिमाख लगाएंगे तो इन सबसे एक बात समझाती है कि रणवीर ने यहां अच्छा दिमाख लगाया है बीते महीनों में एक्टर की लगभख सभी फिल्में बॉक्स ओफिस पर धप रही हैं इसे लेकर वो जाहिर तोर पर परिशान होंगे और बॉलिवुड का इतिहास तो यही बताता है कि जब जब किसी फिल्म पर पवाल मचा है तब तब उसने पाजिमारी है रडवीर की आने माली फिल्म है रॉकी और रानी की प्रेम कहानी इस फिल्म से सभी को काफे उमीदे हैं इस बीच एक्टर भी अपने करियर में बहतर करना चाते हैं और बहतर की चाह में रडवीर किसी भी हद तक जा सकते हैं तो जाहिर है कि रडवीर की ये न्यूट फोटोज उनकी अगली फिल्म के लिए पाबलिसिटी स्टंट हो सकती है इन सब के बीच एक और बात का जिक्र किया जा सकता है कुछी दिनों पहले साउथ स्टार विजय देवर कॉंडा ने अपने फिल्म लाइकर में अपना पोस्टर रिलीज किया था जिसमें वो न्यू नजर आ रहे थे विजय के उस फोटो ने इंटरनेट पर तहल का मचा दिया था अब रडवीर इससे कैसे जोड़ सकते हैं दर असल रडवीर सिंग एक ऐसे अक्टर है जो किसी भी चीज में पीछे रहना हम पसंद नहीं करते हैं उन्हें हर वो काम करना आता है जिसे किसी और ने अटेम्ट किया हो ऐसे में कहना भी गलत नहीं होगा कि विज्जे जैसे एक लास एक्टर की तरह ही रडवीर भी स्टीरियो टाइप को तोड़ना चाहते थे इसलिए उन्होंने ऐसा किया